Lok Sabha चुनाव करीब आते ही Congress का मणिशंकर अय्यर और Sam Pitroda गैंग पूरी तरह से मैदान में उतर आया। दो हज़ार उनतीस में इन्हीं Sam Pitroda ने दिल्ली में सिख विरोधी दंगों को लेकर विवादित बयान दिया था और उसका नतीजा सामने है। दो हज़ार चौबीस चुनाव में उनके पहले एक तरह से हिंदू विरोधी DMK की लाइन को Congress ने आगे बढ़ा दिया और ये काम Sam Pitroda ने किया। Sam Pitroda ने एक तरह से साबित कर दिया कि Congress किस कदर हिंदुओं से नफरत करती है। इंडियन ओवरसीज Congress के अध्यक्ष Sam Pitroda ने कहा कि पीएम मोदी का बार बार मंदिर जाना उन्हें परेशान करता है। उन्होंने कहा कि ये अच्छी बात नहीं है। Sam Pitroda का कहना है कि आगामी लोकसभा चुनाव बेहद महत्वपूर्ण होने वाले हैं, ऐसे में पीएम मोदी को देश के बारे में सोचना चाहिए। Sam Pitroda का कहना है कि पूरा देश इस समय Ram Mandir पर लटका हुआ है, ये वास्तव में परेशान करने वाला है। उन्होंने कहा कि Congress को भगवान राम से जो दिक्कत थी उसका प्रदर्शन खुलेआम होने लगा। मतलब साफ है कि Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर Congress का क्या स्टैंड है। Soniya Gandhi, Mallikarjun Kharge, Adhir Ranjan Chowdhury को निमंत्रण भेजा गया है, लेकिन Sam Pitroda के बयान से साफ है कि ये नेता कार्यक्रम में शामिल नहीं होंगे। Sam Pitroda ने कहा कि मुझे किसी भी धर्म से कोई दिक्कत नहीं, कभी कभार मंदिर के दर्शन के लिए जाना ठीक है, लेकिन आप उसे मुख्य मंच नहीं बना सकते। सिर्फ चालीस प्रतिशत लोग भाजपा को वोट देते हैं, साठ प्रतिशत लोग भाजपा को वोट नहीं देते। वो हर किसी के प्रधानमंत्री हैं, किसी पार्टी के प्रधानमंत्री नहीं। यही संदेश भारत के लोग प्रधानमंत्री से चाहते हैं। रोजगार के बारे में बात करें, मुद्रास्फीति के बारे में बात करें, विज्ञान प्रौद्योगिकी और चुनौतियों के बारे में बात करें। उन्हें लोगों को तय करना होगा कि असली मुद्दा क्या है। क्या Ram Mandir असली मुद्दा है या बेरोजगारी असली मुद्दा है? क्या Ram Mandir ही असली मुद्दा है या महंगाई असली मुद्दा है? क्या Ram Mandir ही असली मुद्दा है या दिल्ली में वायु प्रदूषण असली मुद्दा है? क्या Ram Mandir ही असली मुद्दा है? इंडियन ओवरसीज Congress के अध्यक्ष Sam Pitroda ने कहा, क्या Ram Mandir ही असली मुद्दा है? दो हज़ार चौबीस का भारत के भविष्य के लिए अहम है। क्या Ram Mandir ही असली मुद्दा है? भारतीयों को अब यह तय करना है कि वह कैसा राष्ट्र बनाना चाहते हैं। क्या उन्हें हिंदू राष्ट्र चाहिए या फिर समावेशी और स्थिर धर्मनिरपेक्ष देश चाहिए? लोगों को यह तय करना होगा कि उन्हें तानाशाह चाहिए फिर या लोक सेवक। लोगों को अब ये तय करना होगा कि उन्हें धर्म के आधार पर बंटवारा चाहिए या एक लोक सेवक जो सभी को साथ लेकर चले, एक लोक सेवक। क्या लोगों को डर फैलाने वाली सरकार चाहिए या फिर सुरक्षा प्रदान करने वाली सरकार? या उन्हें ही तय करना होगा। दो हज़ार चौबीस का चुनाव देश के भविष्य के लिए होने जा रहा है, न कि किसी व्यक्ति विशेष के भविष्य के बारे में। Sam Pitroda को आईटी क्रांति के अगुआ लोगों में से एक माना जाता है और उन्हें Congress की सरकार ने साल दो हज़ार नौ में पद्म भूषण सम्मान से सम्मानित किया था। बाईस जनवरी को Ayodhya में भगवान Ram Mandir में भव्य प्राण प्रतिष्ठा समारोह का आयोजन किया जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी स्वयं उस समय Ayodhya में होंगे और इस कार्यक्रम के लिए विपक्षी नेताओं को भी आमंत्रित किया गया है, जिसमें Soniya Gandhi के नाम को भी शामिल किया है। वहीं हजारों की संख्या में अन्य गणमान्य व्यक्ति भी उपस्थित होंगे। ऐसे में एक तरफ Ram Mandir कार्यक्रम में शामिल होकर हिंदू वोट बैंक को हथियार के तरह इस्तेमाल करने की कोशिश Congress कर रही है, साथ ही वो गैर हिंदू वोटर्स को अपनी ओर लाने के लिए Sam Pitroda जैसे लोगों का इस्तेमाल भी कर रही है। Report, News of India.